प्सक्राइब करें मेरे चैनल सुपर टेक्नोलजी फोर लेटेस्ट टेक्निकल अपडेट्स वेलकम टो मैं चैनल सुपर टेक्नोलजी मेरना मंदीब दुल्ड दोस्तों पहले में पीपीटी करने के लिए कई गंटे लगते थी लेकिन एई ने हमारे काम को बहुत ही इजी कर दिया अभी आप एई के साथ विदिन फाइब मिन्ट से पीपीटी कर सकती हो इसके लिए अभ आपको किसी भी content की जरूरत निया, किसी भी idea की जरूरत निया जस्ट आपनी एक line लिखने है एक line लिखने के बाद विदिन फाइब मिन पीटी create हो जाएगी तो अभी हम इस वीडियो में देखें कि आपने कैसे करना है और कैसे पीपीटी को डॉनलो डॉनलोड करना है अग तक दोस्तों आपने मोवाइल जब लापटॉप से किसी ब्राउजर को ओपन करने के बाद यहां पे आपने लॉग इन कर लेना किसी भी अपने जीमेल अकाउंट के साथ उसके बाद आपने यहां पे सर्च करने गामा डॉट एप दोस्तों जैसे वेबसाइट ओपन हो तो दोस्तों यह बहुत ही इजी पर सैस है कि क्लिक करने तो अभी यहां पे आपका साइन हो जाएगा उसके बाद कुछ यहां पे आपको क्वेश्चन के अंसर करने हैं आपने यहां पे कोई भी उप्शन को चूज़ करके नेक्स कर देना है एंडर कॉंटिन पे क्लिक कर द करने के बाद यहां पर अप्शिन शोगी जन्रेट फ्रां वान लाइन प्रॉमट इन फ्यू सेकंड्स मींज आपके पास कोई भी मेटीरल नहीं है कोई वेबसाइड नहीं कोई भी नोट्स नहीं जस्ट आपने यहां पर राइट करने कि मुझे इसके रिगार्डिंग प्र को चूज करने हैं अगर आपके पास किसी वेबसाइड का यूरल है जा फिर किसी वीडियो का यूरल है तो आपने यहां पर क्लिक करके पेस्ट कर देना है तो आप यहां से कर सकते हो अभी हम यहां पर फास्ट आप्शिन को चूज करते हैं क्रेट वान लाइन प्रॉमट त कितनी कार्ड कितनी स्लाइड करना चाहते हूं वन टू ट्री फॉर फाई सिक्स सावन एट नाइट टैन टैन स्लाइड तक फ्री है उसके बाद आपको पे करना होगा अबॉट टैन डलर्स पर मंथ अब ही हम यहां पे सेमिफ्री के साथ ही चलेंगे उसके बाद लेंगवेज किस लेंगवेज में करना चाहते हूं तो यहां पर बहुत सारी लेंगवेज अबयबल है ह हिंधि करना चाहते हो लें घ्तर और यहां पर ऑप impulsz ऑ शो है डिस्क्राइब य्यू want to make आपने राइट कर दिना है कि आप किस के रिगार्डिंग प्रेंटेशन क्रेइट करना चाहते हूं तो दोस्तों यहां पर मिने राइट कर दिया राइट कर दो क्रेंटेशन क्रेट प्रेंटेशन फॉर टैंथ स्टैंडर एक्सलाइशन ओद ऑफ आफ आटिफिज निट ए इंट्रोड़क्शन शो होगी एंज डेली लाइफ हाओ मिशीन लेर्न सब्सक्राइब सब्सक्राइब कौन कौन सी है यहां पर आपको फूल डिटेल शो हो जाएगी तो उसके बाद बॉटम पर आपने क्या करने यहां पर आपनी स्लैट करने कि आप मिनिमुम टेक्स लिखना छाहते हूं स्लैड पर कितना टेक्स होना चाहिए मिनिमुम होने चाहिए जैसे थोड़ा ज्यदा होने चाहिए जाए जैसे आपनी इहां पर मैं कर रहा हूं मीनिमल से सर्च करके आटोमेटिक insert हो जाएं, AI image होनी चाहिए, animated GIF होनी चाहिए, image placeholder, don't add a image, ठीक है, ascent image, आप कौन सी image, image placeholder, don't add a image, ascent image, आप कौन सी image यहां पे add करने चाहते हूं, अपने accordingly यहां पे set कर लेने, उसके बाद model select करने, ठीक है, flux fast 1.1, यहां पे मैं auto select पर ही कर रहा हूं, उसके बाद art type किस type का, जो photos उसमें किस type की होनी चाहिए, जैसे यहां पे cartoonist type होनी चाहिए, photo realistic लगनी चाहिए, abstract होनी चाहिए, 3D photos हो, line art, custom आप अपने accordingly set कर सकते हूं, तो आपने यहां से select कर लेने, जो भी आपको better लगता है, तो अगर आप कुछ extra add करना चाहते हूं, cinematic lighting वगएरा, तो आप यहां पे extra भी add कर सकते हूं, उसके बाद अपने continue पे click करने के बाद, यहां पे अपने theme पे करनी है, जैसे यहां पे आप slide करोगे, तो आपको यहां पे theme show हो जाएगी, कि आप किस type की theme पे, पीपीटी create करना चाहते हूं, तो आपने अपने accordingly यहां पे कोई भी theme को choose कर ले ना, जैसे यहां पे मैं इस theme को use करना, उसके बाद अपने हैं generate पे click कर देना theme को select करने के बाद, तो दोस्तों यहां पे ppt create होनी start हो गया है, तो यहां पे one by one सभी pages about within 30 seconds to one minute में automatically यहां पे pages create हो जाएंगे, अगर आप बाद में कोई changes करना चाहते हैं तो आप बाद में कोई changes भी कर सकते हूं, अभी यहां पे almost जो मेरी ppt हो create हो गी है, तो दोस्तों यहां पे ppt create हो गी है, बहुत जवरदस्त ppt यहां पे create हो गी है what is an artificial intelligence and introduction for students all in your daily life, तो दोस्तों यहां पे पूरा explain कर दिया है ppt को, यहां पे में जिसे भी बहुत जवरदस्त लग रही है, तो दोस्तों अभी हम देखने वारा कि अगर आप किसी particular slide में editing करना चाहते हूं, तो कैसे करना है और उसके बाद हम देखें कि आपने share कैसे करना है और किस size में यह share होगी, portrait में होगी है फिलेंडस्केप में तो आपने वीडियो के साथ बने रहना है, तो दोस्तों आपने यहां पर pen case साइन पर क्लिक करने के बाद option शूर यह शेयर की, तो दोस्तों यहां पर शूर है कि आप mobile में इसे editing नहीं कर सकते, अगर आप editing करना चाहते हैं तो आपको इसे desktop में use करना होगी, जा फिर आप mobile के desktop mode को use कर सकते हूं, जैसे यहां पर option रहती है desktop mode की, तो आप यहां desktop side पर क्लिक करके यहां पर कुछ भी editing कर सकते हूं, किसी भी text में, किसी भी photos में editing कर सकते हूं, तो अभी हम देखने वाले कि आपने share कैसे करना, आपने share पर क्लिक करने, करने, शेयर करने के बाएं पर शेयर करने के यहां पर इखने करने के यहां पर आप शीर करना कर शाहते हैं, कि आप इसे पीडियाप में export करना चाहते हadt यह SS भीاخछिए हम पे PDF की में डंलोड हो जाएगी, अगर आप PBT की फॉर्म में download कर सकती हैं पर GωGL स्राइडिस की फॉर्म में डाउनलोड कर सकते हैं आप यहां पे प्यांज फाइल भी डाउनलोड कर सकते हैं और यहां पे आप डिरेक्ट लिंक्डेन पे भी शेर कर सकते हूं तो आपने यहां पे अपने अकॉर्डिंग ली इसे डाउनलोड कर लेना अभी यहां पे मैं से प बहुत कम रहता है अगर आप प्रेंटेशन देना चाहते तो आप पीडिएफ की फॉर्म में भी दे सकते हूं इमेल यू लिंक डाउनलोड फाइल तो यहां पर लिंक मिल जागा फाइल का डाउनलोड करने के लिए तो यहां पर मेरे पास लिंक कर सीब हो गया तो दोस्तों अ आपने डाउनलोड पीपीटी एकस पे क्लिक कर देना है और यहां पर पीपीटी एकस फाइल डाउनलोड हो गया है मेरे फोन में अभी हम यहां पर इसे ओपन करते हैं तो पावर पाइंट के साथ ही इसे ओपन करते हैं आप इसे बड़ी सक्रीन पर बड़े प्रजेक्टर पर इसे present कर सकते हों तो यहां पर सबी पेज बहुत ही अच्छे और बहुत ही clearly यहां पर बीजीबल है अगर हम यहां पर इसे zoom करके देखें तो quality बहुत ही अच्छी है तो दोस्त इस टैप से आप PPT को download कर सकते हो अगर आप किसी के साथ share करने चाहते तो कैसे करने आपने WhatsApp को को उपन करने के लदे यहां पर कलिक करने को ज्र ऑपने यहां से किलिक करने Is जो भी रपर के रख्राव करके अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लेगी तो अपने फ्रन एंड फैमिल मेब्रिक साथ शेयर कीजिए थेंक यू फर वाचिंग प्लीज सब्सक्राइब मैं चैनल फो लेटेस्ट अप्डेट्स